Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
देवरिया प्रदेश सरकार द्वारा पांच महानगरों और सात जनपदों के निजीकरण करने के विरोध में बुधवार को विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति के सदस्यों ने अधीक्षण अभियंता कार्यालय परिसर में दोपहर तीन बजे से धरना देकर विरोध प्रदर्शन किया तथा जनजागरण अभियान भी चलाकर लोगों को इसके बारे में बताया। इस दौरान भाजपा जिलाध्यक्ष तथा जिला पंचायत अध्यक्ष को ज्ञापन भी सौंपा। इसके पश्चात सुभाष चौक पर अवर अभियंता और विद्युत कर्मचारियों ने स्टॉल लगाकर चाय व पकौड़े बेचकर विरोध जताया। सुभाष चौक पर अवर अभियंता और विद्युत कर्मी अधिक संख्या में एकत्र हुए और स्टॉल लगाकर चाय पकौड़े बेचने लगे। पकौड़े और चाय के माध्यम से लोगों को निजीकरण से होने वाले नुकसान के बारे में विस्तार से जानकारी भी दी। जब विद्युत कर्मी स्टॉल पर पकौड़े बेच रहे थे, उधर से गुजरने वाले सभी लोगों की निगाहें उन पर पड़ रही थी। लोगों ने पकौड़े और चाय का स्वाद भी लिया। इसके पूर्व धरने की अध्यक्षता करते हुए उपखंड अधिकारी भुवनेश प्रताप सहन ने कहा कि हम लोगों की लड़ाई में जनता का साथ होना जरूरी है, क्योंकि सरकार के इस फैसले से जनता का नुकसान भी हो रहा है। यह लड़ाई आदेश वापस होने तक जारी रहेगी। अधिशासी अभियंता सलेमपुर रामूर्ति राम ने कहा कि यह हमारे अस्तित्व की लड़ाई है, इसको किसी कीमत पर लड़ना होगा। अधिशासी अभियंता गौरी बाजार ब्रिजेश कुमार ने कहा कि यह आंदोलन आदेश वापस होने तक चलता रहेगा। अमित प्रताप सहन ने कहा कि 9 से 12 अप्रैल तक बहत्तर घंटे का कार्य बहिष्कार किया जाएगा। इसके बाद भी आदेश वापस नहीं किया जाता है तो समिति के सदस्य जनता के बीच जाकर सरकार के निजीकरण के विरोध में जन आंदोलन तैयार किया जाएगा। शहर में आधा दर्जन स्थानों पर पोस्टर चस्पा कर लोगों को नुकसान के बारे में बताया गया। संचालन पुष्कर उपाध्याय ने किया।